हेलो फ्रेंड्स, झारखंड के वीर सेनानी और सपूत में हम लोग बात करेंगे राजा अर्जुन सिंह के बारे में। झारखंड में बहुत सारे वीर सेनानी सपूत हुए, एक से बढ़कर एक सपूत और सेनानी हुए, तो उन्हीं में से एक है राजा अर्जुन सिंह। तो इनके बारे में भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे और ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है यहाँ से इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चलिए हम लोग देखते हैं। हम लोग ये भी जानते हैं कि वीर सेनानी और सपूत पूरे भारतवर्ष में तो एक से बढ़कर एक हुए ही और हमारे झारखंड में भी हुए हैं। तो इन्हीं वीर सेनानी सपूतों की बदौलत ही हमारा जो देश है वह अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद हुआ था। तो इन्हीं में से हम लोग आज झारखंड के वीर सेनानी सपूत में से राजा अर्जुन सिंह को देखते हैं और हमें इन वीर सेनानी और सपूतों को कभी भुलाने नहीं चाहिए। इनका जो योगदान है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी उल्लेखनीय है, तो हम लोगों को इनको बार बार नमन भी करना चाहिए। तो चलिए हम लोग देखते हैं राजा अर्जुन सिंह के बारे में जो जानकारी है। राजा अर्जुन सिंह का जन्म पोड़ाहाट राज सिंहभूम के तत्कालीन राजा अच्युत सिंह के घर अठारह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। तो दोस्तों राजा अर्जुन सिंह का जो जन्म हुआ था वह अठारह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था और कहाँ हुआ था? तो पोड़ाहाट राजा उस समय का सिंहभूम जो थे, तो वहीं के जो तत्कालीन राजा थे अच्युत सिंह, तो इन्हीं के घर पर राजा अर्जुन सिंह का जन्म हुआ था। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राजा अर्जुन सिंह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन के समय एक प्रमुख नेता और सिंहभूम के पोड़ाहाट के राजा थे। तो यहाँ पर जो है अठारह सौ सत्तावन जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम है उसी के समय में एक प्रमुख नेता हुए और साथ साथ में सिंहभूम के जो है पोड़ाहाट के राजा भी ये बने थे राजा अर्जुन सिंह। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। इनके शासन के दौरान जगबंधु पटनायक, जिसको प्यार से जग्गू दीवान कहते थे, तो जगबंधु पटनायक इनके दीवान थे। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रखेंगे। तो जो जग्गू दीवान थे वो राजा अर्जुन सिंह के दीवान थे, तो ये आप लोग याद कर लेंगे। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान राजा अर्जुन सिंह का जो क्या योगदान रहा है, उसका उल्लेखनीय क्या चीज़ें हैं वो भी देखते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन जो कि पूरे भारतवर्ष में हुआ था और यहाँ पर भी यानी कि झारखंड में भी ये जोर शोर से हो ही गया था, तो आप लोगों को मालूम होगा ही बहुत सारी जानकारियाँ। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के दौरान जो है राजा अर्जुन सिंह की क्या भागीदारी थी, योगदान था। सिंहभूम में विद्रोह का प्रारंभ भगवान सिंह और रामनाथ सिंह ने किया, परंतु संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में राजा अर्जुन सिंह ने क्रांतिकारियों को नेतृत्व किए। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे जो ये जो है सिंहभूम क्षेत्र उस समय यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का जो प्रारंभ हुआ वो किनके द्वारा हुआ, तो वो भगवान सिंह और रामनाथ सिंह के द्वारा हुआ। लेकिन अगर हम लोग पूरा बात करते हैं पूरे सिंहभूम क्षेत्र में, तो वहाँ पर जो है राजा अर्जुन सिंह ने क्या किए, तो क्रांतिकारी जितने भी हुए, विद्रोही जितने भी हुए, उनका नेतृत्व किए राजा अर्जुन सिंह। तो ये भी एक बहुत बड़ी हस्ती थे उस वक्त के। क्रांतिकारियों ने विद्रोह करके सरकारी खजाने लूट लिए और कैदियों को छुड़ा लिए, फिर रांची की ओर रवाना हो गए। तो दोस्तों जो सिंहभूम के जो विद्रोही थे, क्रांतिकारी थे, वे लोग विद्रोह करके जो है सरकारी खजानों को लूट लिए थे और वहाँ पर जितने भी अपने कैदी थे, यानी कि अपने भाई बंधु जो थे जिनको कैद कर लिया गया था, तो उनको भी ये विद्रोही यानी क्रांतिकारी छुड़ा लिए थे। और फिर ये जितने भी क्रांतिकारी हुए वे लोग फिर रांची की ओर रवाना हो गए और रांची पर आक्रमण करने के लिए ये लोग आगे बढ़ चले थे।
तो ये भी आप लोग याद रख कर लेंगे। संजय नदी के पास सरायकेला नरेश और खरसावां राजा ने क्रांतिकारियों को रास्ता रोक लिए, तो क्रांतिकारियों को संजय नदी पार कराने का काम राजा अर्जुन सिंह ने किए। तो ये यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि जो राजा अर्जुन सिंह थे उन्होंने इन जो क्रांतिकारी थे जो कि रांची की ओर आ रहे थे, तो इनको संजय नदी के पास में सरायकेला के जो राजा थे और खरसावां के जो राजा थे उन्होंने क्रांतिकारियों को रोक लिया था, उनको आगे बढ़ने नहीं दे रहे थे, क्योंकि ये जो दोनों हैं, ये सरायकेला नरेश और खरसावां नरेश, ये लोग अंग्रेजों के तरफदारी करते थे, तो इसी कारण से ये लोगों ने रास्ता रोक लिया था। लेकिन क्रांतिकारियों को फिर, फिर भी संजय नदी के पार कराने का काम कौन किए, तो राजा अर्जुन सिंह ने किए, ताकि ये क्रांतिकारी रांची पहुँच करके फिर यहाँ पर भी अपना काम करने के बाद अंग्रेज़ों को छक्के छुड़ाने वाले थे। तो ये लोग संजय नदी को पार नहीं कर पा रहे थे, तो इसी कारण से जो है सरायकेला नरेश और खरसावां राजा के बीच में से राजा अर्जुन सिंह ने इन क्रांतिकारियों को संजय नदी पार करा दिया। तो ये भी एक अपने आप में बहुत बड़ा काम था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। क्रांतिकारियों के मन में राजा अर्जुन सिंह के द्वारा विश्वासघात करने की आशंका थी, जिसे राजा अर्जुन सिंह ने अपनी कुल देवी पौड़ी देवी या पौरी देवी को साक्षी मानकर कसम खाए और शंका दूर किए, फिर क्रांतिकारी विद्रोहियों का नेतृत्व किए। तो यहाँ पे अब ध्यान रखेंगे, जो भी क्रांतिकारी थे उनको मन में शंका था कि राजा अर्जुन सिंह जो है उनके साथ में विश्वासघात करेंगे, वो उनके साथ में कुछ न कुछ अनिष्ट करेंगे। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, यानी कि राजा अर्जुन सिंह ने क्या किया कि उन्होंने अपने जो कुल देवी है, जिसको वे लोग पौड़ी या पौरी देवी कहते हैं, तो उसी को ये साक्षी मान करके कसम खा लिए कि मैं आप लोगों के साथ में विश्वासघात नहीं करूँगा। ये इस प्रकार से कसम खाए और फिर जो है क्रांतिकारियों की जो शंका था उसको दूर कर दिए। और फिर क्रांतिकारी लोग इसमें जो है शंका से दूर होने के बाद में इन्हीं क्रांतिकारियों को विद्रोहियों का नेतृत्व कौन किए, तो ये किए राजा अर्जुन सिंह ने। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे जो है कुल देवी पौड़ी देवी जो है वो राजा अर्जुन सिंह का कुल देवी है पौड़ी देवी, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, याद करेंगे, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आगे की कार्रवाई हो रही थी। आरसी बर्च सिंहभूम के जिलाधीश ने राजा अर्जुन सिंह को आत्मसमर्पण करने को कहा, लेकिन राजा ने अस्वीकार करते हुए अपने आप को सिंहभूम का राजा घोषित किया। तो ये अब यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे, याद करेंगे कि अपने आप को जो है सिंहभूम का राजा किसने घोषित किया था, तो वो घोषित किए थे राजा अर्जुन सिंह ने। तो यहाँ पर आरसी बर्च जो कि उस समय सिंहभूम के जिलाधीश थे, तो इन्होंने राजा अर्जुन सिंह को आत्मसमर्पण करने को कहा, क्योंकि ये क्रांतिकारियों विद्रोहियों का नेतृत्व कर रहे थे, साथ साथ अंग्रेजों के जो है वह छक्के भी छुड़ाते जा रहे थे, तो अंग्रेज लोग भी पूरे डर गए थे। तो इसी कारण से राजा अर्जुन सिंह को आत्मसमर्पण करने को कहा। तो किसने कहा था? आरसी बर्च ने। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। लेकिन जो हमारे वीर राजा हुए अर्जुन सिंह, उन्होंने इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया और फिर अपने आप को सिंहभूम का पूरा राजा घोषित कर दिए। ये आप लोग याद कर लेंगे।
आरसी बर्च ने इनकी गिरफ्तारी पर एक हज़ार रुपये की इनाम की घोषणा की। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि राजा अर्जुन सिंह को पकड़ने के लिए अब आरसी बर्च ने एक हज़ार रुपये के इस इनाम की घोषणा कर दी थी। यहाँ इतना खौफ था अंग्रेजों पर, ये आप लोग याद रखेंगे। बाद में राजा अर्जुन सिंह ने अपने सहयोगियों के साथ रांची के कमिश्नर डॉल्टन के समक्ष आत्मसमर्पण करना स्वीकार कर रांची आ गए। फिर बहुत दिनों के बाद में राजा अर्जुन सिंह क्या किए कि इन्होंने जो है अपने सहयोगी के साथ में, यानी कि क्रांतिकारी विद्रोहियों के साथ में रांची के जो कमिश्नर थे उस वक्त के कमिश्नर डॉल्टन, उनके सामने आकर के अपना आत्मसमर्पण करना स्वीकार किए और रांची आ गए थे। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे जो उसमें जो है रांची के कमिश्नर कौन थे, तो वे डॉल्टन थे। तो इन्हीं के पास में आकर ये आत्मसमर्पण करना चाहते थे। अब यहाँ देखिए, डाल्टन के अनुसार के आदेश के अनुसार सभी विद्रोहियों को पकड़कर जेल में बंद कर दिया गया। अब देखिए यहाँ पर इस प्रकार का घटना हो गया कि जितने भी अर्जुन सिंह के सहयोगी थे, विद्रोही थे, उनको डाल्टन ने क्या किया, पकड़ करके जेल में बंद कर दिया। जबकि राजा अर्जुन सिंह आत्मसमर्पण करने के लिए आए थे, लेकिन वहाँ पर जो आत्मसमर्पण कर, करने के बाद भी यहाँ विद्रोहियों को पकड़कर जेल में बंद कर दिया गया। तो ये बहुत ही गंदा और बहुत ही खराब काम किया गया था रांची कमिश्नर डॉल्टन की तरफ से, क्योंकि आत्मसमर्पण कर दिया तो फिर इनको बंदी बना करके जेल में बंद नहीं करना था। तो इस प्रकार से यहाँ पे डॉल्टन का आदेश दिया गया था। गिरफ्तार क्रांतिकारियों पर कोर्स कोर्ट मार्शल चलाकर 20 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को रांची के शहीद चौक पर फांसी पर लटका दिया गया। अब देखिए यहाँ पर रांची का जो कमिश्नर थे उस समय डॉल्टन, उन्होंने तो विद्रोहियों को पकड़ जेल में डाल पकड़ कर जेल में बंद कर दिया, लेकिन फिर इन्हीं क्रांतिकारी विद्रोहियों पर कोर्ट मार्शल चला करके जितने भी थे उन पर 20 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को रांची के शहीद चौक पर फांसी पर लटका दिया गया। तो ये कितना खराब काम था ये आप लोग सोच सकते हैं। अब यहाँ देखिए कोर्ट मार्शल करने के बाद में इनको फांसी दिया गया, जो है डेट ये आप लोग ध्यान रखेंगे 20 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन, और कहाँ पर, तो रांची के शहीद चौक पर। तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब इतना बड़ा घटना हो गया तो इसमें क्या हो गया, तो इसमें हो गया कि राजा अर्जुन सिंह अब क्रोधित हो गए। देखिएगा आप लोग, इस घटना से राजा अर्जुन सिंह बहुत दुखी हुए और क्रोधित हुए, फिर बागी बन गए, पुनः पोड़ाहाट आकर अंग्रेजों के विरुद्ध अभियान शुरू कर दिए। तो देखिए इस प्रकार का घटना हो गया कि उनके सहयोगियों को फांसी पर लटका दिया गया, जिससे अर्जुन सिंह बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गए, क्रोधित भी हो गए और अब वे बागी बन गए। अब उनको पूरा बदला लेना था अंग्रेजों से। तो इस प्रकार से इन्हें इन्होंने पूरा मन में ठान लिया। और बाद में क्या हुआ, तो ये पुनः अपना जो राज्य था पोड़ाहाट राज, वहाँ पर आकर अंग्रेजों के विरुद्ध में फिर से शुरू अभियान को कर दिए। तो ये आप लोग याद रखेंगे। 20 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को जग्गू दीवान को फांसी दी गई, जिससे राजा अर्जुन सिंह और क्रोधित होकर अपने अभियान को तेज कर अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए। अब देखिए यहाँ पर उनके सहयोगियों को तो 20 अक्टूबर को फांसी दे ही दिया गया, लेकिन इनके जो दीवान थे जग्गू दीवान, इनको भी अब फांसी दे दिया गया 20 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को। तो ये डेट को भी आप लोग ध्यान रखेंगे, याद कर लेंगे। तो इससे राजा अर्जुन सिंह और क्रोधित हो गए और अपना जो अभियान था उनको तेज करके अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए। जितना भी हो पा रहा था उस प्रकार से इन्होंने काम किए और अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए। तो ये डेट का भी आप लोग ध्यान रखेंगे इस प्रकार से।
बाद में अंग्रेजों के दमनपूर्वक कार्रवाई से इनका विद्रोह कमजोर पड़ गया और इसके पश्चात राजा अर्जुन सिंह ने अपने ससुर के सलाह पर रांची के कमिश्नर डॉल्टन के समक्ष 16 फरवरी अठारह सौ उनसठ को आत्मसमर्पण कर दिए। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे, याद करेंगे कि इतना सारी चीज़ होने के बाद में अंग्रेजों ने दमनपूर्वक कार्रवाई करना शुरू कर दिया सिंहभूम पर और इससे जो है इनका विद्रोह कमजोर पड़ गया। और फिर राजा अर्जुन सिंह क्या हुआ कि इन्होंने अपने जो ससुर थे यानी कि मयूरभंज के राजा थे उस समय के, तो इन्होंने सलाह दी थी अर्जुन सिंह को कि आप रांची के कमिश्नर डॉल्टन के समक्ष आत्मसमर्पण कर दीजिए। इस प्रकार से मयूरभंज के राजा यानी कि इनके ससुर ने अर्जुन सिंह को कहा था। तो इसी कारण से, इसी सलाह पर रांची के कमिश्नर डॉल्टन पर के पास जाने के बाद में ये 16 फरवरी अठारह सौ उनसठ को आत्मसमर्पण कर दिए। तो ये डेट को आप लोग याद रखेंगे। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि ये लगभग दो साल यहाँ पे उसके बाद ही आत्मसमर्पण कर दिए। राजा अर्जुन सिंह को गिरफ्तार कर बनारस के जेल में बंद कर दिया गया, जहां उनकी मृत्यु 1890 में हो गई और ये अमर हो गए। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि अर्जुन सिंह जो है आत्मसमर्पण तो कर दिए, लेकिन इनको फिर गिरफ्तार करने के बाद बनारस के जेल में बंद कर दिया गया और फिर वहाँ पर उनकी मृत्यु हो गई 1890 में और इस प्रकार से ये अमर हो गए, अमर शहीद हो गए। तो इस प्रकार से इनका जो योगदान था वो आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया किस प्रकार से। तो इन्होंने भी बहुत ही अच्छे कदम उठाए और अंग्रेज़ों के जो है वो छक्के छुड़ा दिए थे। तो आप लोग इतने सारी जानकारी को ध्यान रखेंगे राजा अर्जुन सिंह के बारे में। तो ये थी जानकारी जो कि मैंने अभी आप लोगों को बता दिया। तो आप समझ सकते हैं कि वीर सेनानी और सपूत जो हुए झारखंड में हुए, साथ साथ पूरे भारतवर्ष में हुए, तो सभी न सभी का एक जो है योगदान बहुत ही ज़्यादा था। तो आप लोग इतनी सारी जानकारी को ध्यान रखेंगे और इन वीर शहीद सेनानियों को शत शत नमन है।